Dance Reality Show जलक दिकलाजा 11 लगदार सुर्ख्या बटो रहे हैं लोग शो को काफी ज़ादा पसंद कर रहे हैं शो लंबे समिबाद छूटे परदे बराया है और फान्स इसे पहले की तरह प्यार दे रहे हैं इस बार अर्शदवार सी मनाई का अरूड़ा फराखान जच की भूमिका में है जलक दिकलाजा 11 से हाली में आक्टर विवेक धहिया बहार होए हैं इससे लोगों को खास कर विवेक की फान्स को जटका लगा है शो से बहार होने के चलते उनके फान्स ने मेकर्स को भी आड़े हाथ लिया है कई लोगों को लगता है कि विवेक का शो से अन्फियर इन्विक्षिन था विवेक ने शो से बहार होने की कहानी बया की और साथ ही बताया कि उनकी पत्नी अक्षुस दिव्यंका दिपार्थी का इस बारे में क्या रियाक्षन था एक न्यूज वेबसाइट उसे बातचीत करते हुए जो लग निकलाजा 11 के कंटिस्टन विवेक ने कहा कि जब एलिमिनेशन थुआ तो वो कॉमेंट सुन रहे थे फाइनल को मोमेंट्स पर स्टेज पर सब कुछ गलरी हो गया था उन्होंने कहा कि मैं दव्यांका के लिए परिशान हो गया था क्योंकि वो शादी स्पेशल एपसोर था जब नंबर आय तो विवेक ने सभी को हक्या और चले गए विवेक ऐलिमिनेशन के लिए तयार नहीं थे उन्होंने कहा कि मिरी family भी इसके लिए दयार लही थी मैं इस show के लिए double shift कर रहा था उन्होंने कहा कि इस break के लिए उन्होंने लंबे समय से इंतजार किया और ये एक बहुत अच्छा अफसर था मैं खुद को साबित करने आया था जब वो घर पहुचे तो वो वहां से डव्यांका थी वहां पर वो घर के कोने में गए और लगतार रोने लगे वो कभी भी ऐसे नहीं रोए विवेक ने कहा कि उन्हें से पहले तक अपने emotional control पर proud था अपने breakdown के बारे में बात कर दे हुए वेक ने दिव्यांका के reflection के बारे में बात की उन्होंने कहा कि दिव्यांका तो काफी जादा परिशान हो गई थी वो किसी तरह उन्हें शांत करवाने में लगी हुई थी वो चाती थी कि उन्हें दर्श से मुक्ते मिल जाए इसके बाद आक्टर ने कहा कि उन्हें दो दिन लगेगा फिर से वो ठीक हो जाएगे उन्होंने कहा कि ये मेरे लिए रॉक्स्टर वाला हार्डब्रेक था काफ़ी धर्द बना मैं इसके लिए तयार नहीं था ऐसा लग़ा था कि रोड एक्सिडेंट हो गया है मैं अच्छी स्पीड के साथ चलवा था और अच्छानक इसी कार ने आकर मुझे हिट कर दिया और वही पर सब कुछ खतम हो गया